ये है africancontinent और अगर आप मैप को ध्यान से देखें तो यू विल रियलाइज कि कई सारी कंट्रीज के बीच में बॉर्डर्स स्ट्रेट लाइन है। लेकिन ऐसा कैसे, आइए जानते हैं। दरअसल africa में हिस्टोरिकली कई ट्राइब्स और किंगडम्स के बीच के बॉर्डर्स नदी, पहाड़ और रेगिस्तान जैसे नेचुरल फीचर्स बनाते थे। 19वीं शताब्दी में यूरोपियन कॉलोनाइजर्स जैसे Britain, France, Germany, Portugal, Spain और इटली africa पर कब्जा जमाना शुरू करते हैं। 1884 में इन कॉलोनाइजर्स ने berlin conference आयोजित करके scramble for africa शुरू किया। अगले 30 सालों में 90% africa यूरोपियन पावर्स के अधीन था। इस border redrawing का मकसद नए देश का गठन करना नहीं, बल्कि यूरोपियन ताकतों के लिए africa से ज्यादा से ज्यादा वेल्थ एक्सट्रैक्ट करना और अपने आपस के क्रॉस border डिस्प्यूट्स को रिजॉल्व करना था। कागज के नक्शों पर एक स्केल रखकर ड्रॉ किए गए इन बॉर्डर्स ने africa की ट्राइब्स और उनकी लोकल इकोनॉमी को बिल्कुल ध्यान में नहीं रखा, और यही कारण है कि इस यूरोपियन ब्लंडर की वजह से africa में आज भी बॉर्डर कॉन्फ्लिक्ट्स जारी हैं।